हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और Simplesaralkitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे झटपट से बनने वाली ये इडली। बेहद सॉफ्ट और स्पॉन्जी हमारी ये इडली बनेगी और ना ही इसे हमने रात भर भिगाया है, ना ही इसमें हमने खमीर, अ, उठाने की ज़रूरत पड़ी है और ये बहुत ही जल्दी और झटपट से बन जाती है। तो चलिए बिना किसी देर के इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है और उसमें हमने लिया है ये बारीक वाली सूजी। दो कप मैं यहाँ पर सूजी ले रही हूँ। और अब हम डालेंगे इसमें दही। तो ये एक कप इसमें दही हमने ले लिया है, दो कप सूजी और एक कप दही। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया है। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसका बिल्कुल स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। इसमें बिल्कुल भी गुठली या लम्स नहीं होने चाहिए। अच्छे से फेंटते हुए मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सवा कप पानी अभी यूज़ किया है और ये देखिए इतना गाढ़ा बैटर हमारा ये बना है। तो इसे हमें अच्छे से फेंट लेना है। तो ये अभी इतना गाढ़ा है, तो अभी हम इसे ढक करके पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे फूलने के लिए। तो पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर सूजी ने पानी को एब्जॉर्व कर लिया है और ये काफ़ी थिक हो गया है। तो इसे हम और थोड़ा सा पानी डाल करके पतला करेंगे। तो इसे हमें अच्छे से घोल लेना है और बैटर बना लेना है। तो ये देखिए, तो हमने यहाँ पर पूरा डेढ़ कप पानी का यूज़ किया है। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसे भी हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इतना थिक होना चाहिए, बहुत पतला हमें नहीं करना है। तो इसे अब हम एक साइड में रख देते हैं और दूसरा प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पर इडली को स्टीम करने के लिए मैंने कुकर लिया है और एक ग्लास पानी इसमें डाल देंगे और इसके ऊपर का ये ढक्कन हमें ऐसे ही सिर्फ रख देना है, बंद नहीं करना है और इसे पाँच मिनट के लिए स्टीम होने देंगे। और तब तक ये जो हमारा इडली का स्टैंड है या फिर मोल्ड्स हैं, इस पे हम ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारी जो इडली है वो बहुत ही ईज़िली पकने के बाद में निकल जाए। तो इसे हमें हर बार यूज़ करना है, जब भी आप इडली बनाएं तो इसे हर बार यूज़ करना है। तो ये देखिए हमने सारा जो मोल्ड है रेडी कर लिया है। और अब हमारा जो ये बैटर है इसमें हम डालेंगे ये इनो, एक सैचेट इसमें डालना है और लेमन फ्लेवर या फिर रेगुलर आप डाल सकते हैं और दूसरा कोई फ्लेवर मत डालिएगा। तो ये एक सैचेट हमने डाल दिया है और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है फटाफट से।
तो इसे हमने अच्छे से ये मिक्स कर लिया है और ये देखिए कितना लाइट और फ्लफ़ी हो गया है हमारा बैटर। तो फटाफट से हम अपने इडली मोल्ड्स में बैटर को भर लेते हैं। तो ये बड़ा वाला स्पून है, इससे मैं डेढ़ स्पून डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा नहीं भरना है वरना ये फूलने के बाद में बाहर निकलने लगेगा। तो आप अपने हिसाब से, अगर आपको और छोटा चाहिए तो आप एक ही चम्मच डालें। तो इस तरीके से सारे जो मोल्ड्स हैं उसको हम भर लेंगे बैटर से। ये देखिए ये लास्ट भी हमने भर लिया है और ये अभी रेडी है। तो इसको अब हम स्टीम करने के लिए रखेंगे। तो ये कैप बंद कर दिया है और अब इसको हम स्टीम होने देंगे। तो ये देखिए पानी यहाँ पर ये बॉईल होने लगा है कुकर में। तो अब इन इडलियों को हम रख देते हैं स्टीम होने के लिए पाँच से आठ मिनट के लिए। हाई फ्लेम पर इसे हम स्टीम करेंगे। तो ढक्कन ऊपर से रख देंगे ऐसे ही। तो ये देखिए आठ मिनट के बाद में ये इडली हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो इसे कुछ सेकंड्स के लिए ऐसे ही छोड़ दें क्योंकि इस पे से भाप निकल रहा है तो हाथों पे लग सकता है। तो अब ये भाप निकलना बंद हो गया है तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। थोड़ा सा इस पर पानी भी चला जाता है तो उसको टिल्ट करके आप निकाल लें और थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद इसको हम डीमोल्ड करेंगे। तो डीमोल्ड करने के लिए आप यहाँ पर नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं, स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैं स्पून ले रही हूँ, थोड़ा सा शार्प वाली स्पून लेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये निकल जाएगा। ये देखिए कितनी स्मूथली ये बिना टूटे एकदम सॉफ्ट हमारी इडली एकदम परफेक्ट बनी हुई है। ये देखिए, तो इसी तरीके से सारी इडलियों को हम निकाल लेंगे और जो बाकी बची हुई इडलियाँ हैं इससे हम बिल्कुल इसी तरीके से बना लेंगे। और इतने बैटर से मैंने थर्टी फाइव इडलीज़ प्रिपेयर कर ली है। तो ये फटाफट से इडली हमारी रेडी हो गई है और देखिए कितना सॉफ्ट और कितना स्पॉन्जी ये बना है। तो आप इसे चटनी के साथ, Sambhar के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर बताइएगा और इसे ट्राई भी ज़रूर कीजिएगा। पसंद आती है तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मैं मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।